नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Crescentteducationclasses में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग हेल्दी होंगे और अच्छी प्रिपरेशन दोस्तों आपने स्टार्ट कर दी होगी आगामी परीक्षाओं की। शिक्षक बनने के लिए दोस्तों आपके पास अवसर आ रहे हैं निकलकर उत्तराखंडएलटी के, तो दोस्तों फॉर्म आने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों उत्तराखंडप्रवक्ता के भी फॉर्म दोस्तों जल्द ही आएंगे। 613 पदों पर दोस्तों उत्तराखंडप्रवक्ता का अधियाचन uksssc को भेज दिया गया है। जल्द ही दोस्तों इसके फॉर्म भी आपको देखने को मिलेंगे। वैसे भी दोस्तों हिस्ट्री में हमेशा एलटी और प्रवक्ता की पोस्ट साथ साथ ही आती है, तो ऐसे में आपके पास दोस्तों एक बहुत अच्छा मौका निकल कर आ रहा है कि आपने इन दोनों एग्जाम्स के लिए अच्छी प्रिपरेशन दोस्तों करनी है। इन दोनों एग्जाम में दोस्तों टीचिंग एप्टीट्यूड एक वाइटल रोल प्ले करता है। उत्तराखंडएलटी में 30 मार्क्स की टीचिंग एप्टीट्यूड आती है, जबकि उत्तराखंडप्रवक्ता स्क्रीनिंग में 40 मार्क्स की दोस्तों टीचिंग एप्टीट्यूड पूछी जाती है। तो ये सीरीज दोस्तों जो हमने चलाई है उत्तराखंडएलटी की, ये आपको दोस्तों उत्तराखंडएलटी में तो मदद करेगी ही करेगी, लेकिन साथ ही साथ दोस्तों ये आपको उत्तराखंडप्रवक्ता स्क्रीनिंग एग्जाम में भी मदद करने वाली है। वहां पर भी दोस्तों आपको काफी हद तक मदद मिलेगी। आज दोस्तों क्लास है 25, इससे पहले दोस्तों हम 24 क्लासेस दोस्तों ले चुके हैं। अब आप ये सारी क्लासेस को दोस्तों एक एक करके देखिए, रिवाइज करें, इसमें जितने भी आपको बेहतरीन क्वेश्चंस दोस्तों करवाए गए हैं उनको नोट डाउन करिए। ये आपको दोस्तों कहीं ना कहीं जरूर आगे मदद करेंगे, क्योंकि इनसे दोस्तों डायरेक्ट प्रश्न भी आ सकते हैं, इनडायरेक्ट भी आ सकते हैं। हमने आपको प्रीवियस क्वेश्चंस पेपर भी करवाए हैं, साथ ही साथ दोस्तों हमने आपको नए कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस भी दोस्तों करवाए हैं, क्योंकि जो उत्तराखंडएलटी है दोस्तों उसका लेवल अच्छा है, ऐसी दोस्तों उत्तराखंडप्रवक्ता है उसका भी दोस्तों लेवल थोड़ा अच्छा रहने की संभावना रहेगी, क्योंकि अब वैसे भी uksssc के अध्यक्ष उनके द्वारा दोस्तों कहा गया है कि अब हम पेपर्स के लेवल को अच्छा बनाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों ukpsc भी यही कह रहा है, तो आपको दोस्तों लगातार अच्छे लेवल को मेंटेन रखना है, उसी हिसाब से दोस्तों आपने प्रिपरेशन करनी है। लेकिन जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर होते हैं वो हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए उनका भी दोस्तों आपने ध्यान रखना है। वैसे तो आपको बेसिक प्लस जो हाई लेवल के क्वेश्चंस हैं दोनों करने चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई क्वेश्चन अगर बेसिक है तो आप उसको छोड़ें, सभी दोस्तों आपने पढ़ने होते हैं, क्योंकि जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे दोस्तों कंपटीशन बढ़ना है, लगातार क्वेश्चंस ऐड होते रहते हैं, नए नए क्वेश्चंस आते हैं, तो आपके लिए जो बर्डन है वो दोस्तों हमेशा थोड़ा बढ़ता ही रहेगा। लेकिन जो बेसिक है उसको तो आपने बहुत अच्छे से करना है। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज भी दोस्तों हम 30 महत्वपूर्ण एमसीक्यू करेंगे, लेकिन दोस्तों थोड़ा आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज है जो कि हमारे बैच से रिलेटेड है। दोस्तों हमारा उत्तराखंडएलटी का दोस्तों एक विशेष बैच दोस्तों चलता है। हालांकि दोस्तों आप में से काफी लोग मैथ्स वाले नहीं होंगे, लेकिन फिर भी दोस्तों हमारा उत्तराखंडएलटी गणित 2024 के नाम से दोस्तों ये बैच चल रहा है, जिसमें आपको मैथ्स एंड फिजिक्स की दोस्तों लाइव क्लासेस देखने को मिलेंगी। देखिए, ये बैच उन लोगों के लिए है जो कि कंटिन्यूस प्रिपरेशन करना चाहते हैं, जिनको लगातार रोज दोस्तों क्लासेस चाहिए। इसके अलावा उनको रिकॉर्डेड क्लास भी चाहिए, मॉक टेस्ट भी चाहिए, स्टडी मटेरियल भी चाहिए, यानी कि प्रॉपर गाइडेंस चाहिए, और जिनको इस एग्जाम को सीरियसली निकालना है तो उनके लिए दोस्तों ये बैच हमने स्पेशली डिजाइन किया है उत्तराखंड एलटी का। दोस्तों यहाँ पर आपको 250 प्लस रिकॉर्डेड क्लास मिलेंगी, live classes maths and physics की मिलेंगी। टीचिंग एप्टीट्यूड दोस्तों इसमें नहीं रहेगा। ये कोर्स वैसे दोस्तों 12,000 का है, 40% डिस्काउंट में दोस्तों आपको 7,200 का ये पड़ जाएगा। और ये जो फुल कोर्स है दोस्तों इसकी वैलिडिटी एक साल हमने रखी है, और या फिर एग्जाम तक जो भी दोस्तों इसमें पहले हो जाएगा तब तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। ये ऑफर दोस्तों केवल दीपावली तक है, 15 नवंबर तक, देखिए ध्यान रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों उत्तराखंडप्रवक्ता गणित की अगर आप मेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, देखिए अभी से करेंगे तभी जाके होगा। लास्ट टाइम मेन का रिजल्ट आप देख लीजिएगा कि 4 लोग ही सेलेक्ट हो पाए, 30 पोस्ट में से 4 लोग ही सेलेक्ट हो पाए, बाकी सब वेस्ट गई, यानी कि क्वालिफाई ही नहीं कर पाए। इससे आपको पता लगता है कि भाई एग्जाम का लेवल कितना तगड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर भी दोस्तों 10,000 का एक कोर्स है, 40% डिस्काउंट में हम आपको देख रहे हैं, 6,000 का दोस्तों आपको पड़ जाएगा। अगेन दोस्तों इसमें भी एक साल की वैलिडिटी रहेगी या एग्जाम होने तक जो भी इसमें पहले रहे, ठीक है। इसके अलावा कई लोग डेमो की डिमांड करते हैं, अगर आप डेमो चाहते हैं तो दोस्तों आपको 200 रुपए की रजिस्ट्रेशन फीस पड़ेगी, या फिर दोस्तों आप सब्सक्राइब करें हमारे चैनल जैन नेगी मैथमेटिक्स को, दोस्तों वहां पर आपको डेमो ही डेमो मिल जाएंगे। ये हमारा दोस्तों व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ पर दोस्तों आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। जो लाइव क्लासेस है दोस्तों 6:30 से चलती है हमारी शाम को, तो यहाँ पर आपको डेली लाइव क्लासेस देखने को मिलेगी, मंडे टू सैटरडे, संडे दोस्तों हमारा ऑफ रहता है। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है जो आपकी स्क्रीन पर आएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षा मनोविज्ञान के अर्थ को सबसे सही ढंग से प्रकट करता है? बहुत अच्छा दोस्तों प्रश्न है। यह शिक्षा को मनोवैज्ञानिक आधार प्रदान करता है, या व्यक्तिगत अनुभवों का गठन करता है, यह एक व्यक्ति के दिमाग का अध्ययन करने का विज्ञान है, यह केवल व्यक्तियों की सामाजिक प्रक्रिया से संबंधित है। Which of the following statement best expresses the meaning of educational psychology? It provides psychological basis to education, it constitute personal experience, it is a science of studying person's mind, या फिर it is related only to social process of individual. देखिए मनोवैज्ञानिक जो नियम है उनका दोस्तों एजुकेशन में प्रयोग ही दोस्तों शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है। ये आप अप्लाइड साइंस मान सकते हैं या अप्लाइड ब्रांच कह सकते हैं, मनोविज्ञान के नियमों का प्रयोग करना। तो ये एक्चुअली क्या है दोस्तों, ये अप्लाइड ब्रांच है, ठीक है ना। शिक्षा मनोविज्ञान में मनोविज्ञान के जो नियम है, कॉन्सेप्ट्स हैं, फैक्ट्स हैं, उनका उपयोग शिक्षा के क्षेत्र में किया जाता है जिससे कि बालकों का सर्वांगीण विकास किया जा सके। तो ये एक तरह से एजुकेशन को मनोवैज्ञानिक आधार प्रदान करता है। तो option number A is right.
अगला प्रश्न देखेंगे आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आएगा, शिक्षा मनोविज्ञान को कहा जाता है। अब देखिए दोस्तों, मैंने इससे पहले जो आपको डेफिनेशन दी उससे काफी हद तक आप ये प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं। एजुकेशनल साइकोलॉजी इज कॉल्ड, शुद्ध विज्ञान है, मौलिक मनोविज्ञान है, आधारभूत मनोविज्ञान है या फिर अनुप्रयुक्त मनोविज्ञान है। सो एजुकेशनल साइकोलॉजी दोस्तों एक्चुअली क्या है दोस्तों, ये अप्लाइड साइकोलॉजी है, यानी कि अप्लाई किया जाता है इसमें मनोविज्ञान के प्रयोगों का शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग किया जाता है। मतलब जो मनोविज्ञान के जो सिद्धांत हैं उनका आप प्रयोग करते हैं जिससे कि जो छात्र है उसको सर्वाधिक फायदा आप पहुंचा सकें। तो ये एक अप्लाइड साइंस है। So option number D is right. अगला प्रश्न देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, व्यवहारवाद के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? आपने बताना है कि according to behaviourism which of the following statement is false. यह अवलोकनीय व्यवहार पर बल देता है या चेतना के विरोध करता है या वातावरण पर बल देता है या अंतर्वेशन विधि को स्वीकार करता है। It emphasize on observable behaviour, it opposes consciousness, it emphasize on environment and it accept the interpolation method. So व्यवहारवाद दोस्तों सिंपल है, ये अंतर्वेशन विधि को स्वीकार करता है। दोस्तों ये बिल्कुल गलत है, ये असत्य है। दोस्तों ऑप्शन नंबर डी राइट है। यानी कि अगर हम बात करें बिहेवियरिज्म की दोस्तों, तो बिहेवियरिज्म दोस्तों आपके अवलोकनीय व्यवहार पर बल देता है, ये चेतना को स्वीकार नहीं करता है, ये मन को भी एक्सेप्ट नहीं करता है, ये अंतर्वेशन विधि यानी कि आत्मनिरीक्षण विधि को भी दोस्तों ये एक्सेप्ट नहीं करता है, ये वातावरण या फिर पर्यावरणीय कारक पर दोस्तों ये बल देता है। ठीक है, इसके अलावा वर्तमान व्यवहार पर दोस्तों बल देता है, जिससे गत अनुभव के प्रभाव पर यानी कि जो हमें प्रीवियस एक्सपीरियंस है उनके प्रभाव पर दोस्तों ये बल देता है। तो ये देखा जाए तो डी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। चेतना का विरोध करता है दोस्तों, बिल्कुल ये करेक्ट है। व्यवहारवाद के संस्थापक कौन है दोस्तों? वॉटसन। ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है। व्यवहारवाद की स्थापना वॉटसन के द्वारा दोस्तों की गई थी 1913 में। So D option is correct. अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। अगला प्रश्न है दोस्तों, अनुदैर्ध्य उपागम में जिन बालकों का पर्यवेक्षण किया जाता है वे होते हैं नए, विभिन्न, निश्चित या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। The children who are observed in longitudinal approach are new, various, fixed या फिर neither of above. तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि निश्चित। देखिए लॉन्गिट्यूडनल अप्रोच जो स्टडी की होती है दोस्तों, इसमें कोई व्यक्ति के निश्चित समूह का अध्ययन विभिन्न विभिन्न अवसरों पर पूर्व निर्धारित समय तक किया जाता है। यानी कि आपने करना क्या है लॉन्गिट्यूडनल अप्रोच में कि व्यक्ति का एक आप निश्चित समूह बना लेंगे, और उसका डिफरेंट डिफरेंट अवसर पर, डिफरेंट डिफरेंट अवसर पर आप उसका अध्ययन करेंगे, ठीक है ना। डिफरेंट डिफरेंट आपके अवसर हो सकते हैं, लेकिन जो समय होगा वो ऑलरेडी क्या होगा, डिफाइंड होगा, ठीक है। तो जिन बालकों का पर्यवेक्षण किया जाता है वो क्या होते हैं, निश्चित होते हैं। ये आपने दोस्तों यहां पर समझना है, ठीक है। अब एक दोस्तों इसी में था एक क्रॉस सेक्शनल होता है, अनुप्रस्थ काट। तो अनुप्रस्थ काट में क्या होता है दोस्तों कि आप अलग-अलग ग्रुप्स का, देखिए वहां पर क्या था कि बालकों के अलग-अलग आप ग्रुप बनाएंगे, उन ग्रुप्स का अध्ययन अवसर पर एक साथ किया जाता है, ठीक है। यहां पर एक ग्रुप का अध्ययन विभिन्न अवसरों पर देखा जाता है। और यहां पर दोस्तों क्या है कि अनुदैर्ध्य उपागम में आप बालक हैं उनका ऑब्जर्व आप कर रहे हैं, लेकिन आप डिफरेंट डिफरेंट अवसर पर एक ही ग्रुप का आप लगातार अध्ययन कर रहे हैं पूर्व निर्धारित समय में। तो आंसर नंबर जो सी है दोस्तों वो बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव, विकास के कौन से सिद्धांत में व्यक्ति और उसके परिवेश जो उस पर प्रभाव डालते हैं के मध्य अंतःक्रिया पर ध्यान दिया जाता है? ब्रोनफेनब्रेनर का विकास का पारिस्थितिक परक सिद्धांत, एरिक्सन का मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत, जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत या फिर ब्रूनर का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। In which theory of development attention is paid to the interaction between individual and his environment which influence him? Bronfenbrenner situational theory of development, Erikson psychological, uh, psychosocial development theory, Jean Piaget cognitive development theory, Bruner cognitive development theory. So इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, इसका राइट आंसर है फर्स्ट वाला, ब्रोनफेनब्रेनर का विकास का परिस्थिति परक सिद्धांत या फिर Bronfenbrenner situational theory of development. दोस्तों इस सिद्धांत में व्यक्ति और व्यक्ति का जो परिवेश उस पर क्या इफेक्ट डालता है, इनके बीच क्या इंटरेक्शन होता है, इसका दोस्तों अध्ययन यहां पर किया जाता है, ठीक है ना। तो इसमें जो ब्रोनफेनब्रेनर है दोस्तों, इन्होंने इसमें पांच मंडलों का उल्लेख किया है और इसमें दोस्तों इन्होंने परिवेश है इसको बहुत महत्वपूर्ण माना है, यानी कि परिवेश जो है व्यक्ति में उसके विकास को बहुत अच्छे से प्रभावित करता है, ये दोस्तों इन्होंने माना है। तो ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। अगला देखेंगे question number six. Question number six क्या है देखिए, एक खाने का विकास जिसमें एक व्यक्ति बहुत अधिक भोजन खाता है और फिर स्वप्रेरित उल्टी व रेचक द्वारा शुद्धिकरण करता है, उसे कहा जाता है।
An eating disorder in which person eats too much food and then purifies it through self-induced vomiting and laxative laxatives is called. इसको क्या बोलते हैं? भुखमरी, एनोरेक्सिया नर्वोसा, मरास्मस, बुलिमिया नर्वोसा। ठीक, सो स्टार्वेशन है या फिर ये दोस्तों एनोरेक्सिया नर्वोसा है, मैरास्मस है या फिर बुलिमिया नर्वोसा। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बुलिमिया नर्वोसा दोस्तों ये इसका राइट आंसर है। ठीक है ना, ये दोस्तों एक तरह से किशोरावस्था में पाए जाने वाला विकासात्मक विकार है। ठीक है, कहां पर पाया जाता है पहले आप इसको देख लो, किशोरावस्था में। ठीक है, किशोरावस्था में पाए जाने वाला ये विकासात्मक विकार है। ठीक है, यानी कि विकास की प्रक्रिया में होने वाला जो विकार, उसको हम क्या बोल देंगे, विकासात्मक विकार है। ठीक है, तो इसमें होता क्या है, बालक अत्यधिक खाता है और फिर उल्टी करता है। ठीक, सो एक ईटिंग डिसऑर्डर है जिसको कि हम क्या बोलते हैं, बुलिमिया नर्वोसा। ये किशोरावस्था के में होने वाला एक विकार है। ठीक, so right answer will be D. अगला देखेंगे question number seven. Question number seven देखेंगे, किशोरों की हड्डियों में बालकों की तुलना में मुख्य परिवर्तन दिखाई देता है, रंग, संगठन, कार्य या फिर विकृतियां। Major changes are visible in the bones of teenager as compared to children, colour, composition, work या फिर डिस्टॉर्शन। तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या होना चाहिए? इसका राइट ऑप्शन है दोस्तों बी, यानी कि संगठन, या फिर दोस्तों आप इसको बोल सकते हैं कंपोजिशन। देखिए होता क्या है कि जब बालक पैदा होता है तो दोस्तों उसमें जो हड्डियां होती हैं वो पूरी तरह से विकसित नहीं होती, काफी दोस्तों मुलायम होती है, उसमें लचीलापन होता है दोस्तों, और हड्डियों की संख्या दोस्तों ज्यादा होती है। लेकिन जैसे जैसे दोस्तों जब किशोरावस्था में पहुंचते हैं तो उस केस में दोस्तों जो बोन होती है वो स्ट्रांग हो जाती है, उनमें जो लचीलापन है दोस्तों वो समाप्त हो जाता है, और उसमें जो हड्डियों की संख्या दोस्तों कितनी हो जाती है, 206 हो जाती है। ठीक है, तो एक तरह से अस्थिकरण की जो प्रक्रिया है दोस्तों किशोरावस्था में पूरी हो जाती है, जिससे आपका जो लचीलापन है, फ्लेक्सिबिलिटी है, वो समाप्त हो जाती है, कठोर दोस्तों ये हो जाती हैं। तो ये दोस्तों किसमें है, संगठन है, यानी कि कंपोजिशन दोस्तों एक तरह से अस्थिकरण आप इसको समझ सकते हैं। तो ये मेजर चेंजेस है बोन ऑफ टीन एजर्स। ठीक, सो किशोरों में हड्डियों में बालक की तुलना में मुख्य परिवर्तन क्या है दोस्तों, इसका संगठन यानी कि composition. So composition is the right answer. इसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन नंबर एट।
बाल अध्ययन आंदोलन का जनक किसे कहा जाता है? बहुत अच्छा दोस्तों प्रश्न है। Who is called the father of child study movement? Jean पियाजे, जी स्टैनली हॉल, बंडूरा या फिर मैस्लो? तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? इसका राइट आंसर दोस्तों है option number B, G Stanley Hall. बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, बाल अध्ययन आंदोलन दोस्तों जी स्टैनली हॉल के द्वारा ही दोस्तों चलाया गया था। ये दोस्तों इन्होंने अमेरिका में चलाया था। अमेरिका में दोस्तों ये आंदोलन इन्होंने चलाया था और ये चलाया था दोस्तों इन्होंने अठारह में। ठीक है, अठारह में दोस्तों अमेरिका में इनके द्वारा बाल आंदोलन अध्ययन चलाया दोस्तों गया था और ये किसके द्वारा दोस्तों चलाया गया था? स्टेनले हॉल के द्वारा चलाया गया था। ठीक है ना, इसमें दो समितियां थी दोस्तों, एक थी आपकी बाल अध्ययन समिति, मैं यहां पर लिख लेता हूं बाल अध्ययन समिति जो कि बालकों का अध्ययन से दोस्तों संबंधित थी, और दूसरी जो समिति थी दोस्तों वो थी बाल कल्याण समिति। ठीक है, ओके, तो ये दोस्तों आप इसको समझ सकते हैं। ठीक, सो बाल अध्ययन समिति एंड बाल कल्याण समिति, ये दोस्तों दो समितियां इसके अंदर थी। तो बाल अध्ययन आंदोलन का जनक कौन है? जी स्टेनले हॉल। इसके बाद देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन, ट्राइसोमी 21 को कहा जाता है क्लाइनफेल्टर संलक्षण, सिकल सेल रोग, टर्नर संलक्षण या फिर डाउन संलक्षण। ट्राइसोमी 21 यानी कि Klinefelter syndrome, sickle cell disease, Turner syndrome या फिर डाउन सिंड्रोम। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? ये एक तरह का डाउन सिलेक्शन यानी कि डाउन सिंड्रोम का दोस्तों ये उदाहरण है। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इसका राइट है बिल्कुल। एक्चुअली होता क्या दोस्तों, इसमें जो सेल डिवीजन होता है वो जब असामान्य हो जाए, असामान्य कोशिका विभाजन से दोस्तों ये संबंधित है। ठीक है, तो असामान्य कोशिका विभाजन होता है जिसके कारण दोस्तों जो गुणसूत्र है वो 21 के अतिरिक्त हो जाते हैं। तो उस केस में दोस्तों यहां पर ट्राइसोमी 21 उसको बोला जाता है। तो ये आपका डाउन सिंड्रोम का एक एग्जाम्पल है। सो डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे, विकास का कौन सा आयाम नॉम चॉम्स्की के सिद्धांतों से प्रभावित हुआ है? बहुत अच्छा दोस्तों प्रश्न है ये। भाषा विकास, सांवेगिक विकास, नैतिक विकास या फिर संज्ञानात्मक विकास। Which dimension of development has been influenced by Noam Chomsky theory, language development, emotional development, moral development या फिर कॉग्निटिव डेवलपमेंट। तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि भाषा विकास। देखिए जो नॉम चॉम्स्की है दोस्तों ये भाषा विकास से दोस्तों संबंधित है। तो इन्होंने दोस्तों जो नॉम चॉम्स्की हैं दोस्तों, इन्होंने भाषा पर जनरेटिव ग्रामर यानी कि मनोभाषिक सिद्धांत दोस्तों इनके द्वारा दिया गया था, ठीक है ना। मनोभाषिक सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। मनोभाषिक सिद्धांत किसके द्वारा दोस्तों दिया गया था? ये था नॉम चॉम्स्की के द्वारा दोस्तों दिया गया था, ठीक है ना। या फिर आप इसको क्या कह सकते हैं, जनरेटिव ग्रामर, ठीक है, जनरेटिव ग्रामर, ठीक है, कॉन्सेप्ट, ठीक। तो मनोभाषिक सिद्धांत इनके द्वारा दोस्तों दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संज्ञान का अर्थ क्या है? कॉग्निशन का अर्थ क्या है भैया? कर्म, कार्य व भाषा के माध्यम से स्वयं और दुनिया को समझ समझना, कर्म के माध्यम से स्वयं और दुनिया दुनिया को समझना, को समझाना, ठीक है, थोड़ा इसको सही करेंगे। कर्म के माध्यम से स्वयं और दुनिया दुनिया को समझना, को समझाना, ठीक है ना, स्वयं और दुनिया और दुनिया को समझना, को समझाना, ठीक है ना। इसके बाद आएगा भाषा के माध्यम से स्वयं और दुनिया को, और भाषा एवं संप्रेषण के माध्यम से स्वयं और समझना, दुनिया को समझाना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? थोड़ा सा इसके जो ऑप्शंस हैं इसको थोड़ा सही कर लेंगे। देखिए वैसे बहुत आसान है, ऊपर वाला ही दोस्तों बिल्कुल करेक्ट है, ठीक। तो क्या ऑप्शन दोस्तों इसका करेक्ट होगा? ए वाला ऑप्शन दोस्तों इसका करेक्ट होगा, यानी कि कार्य व भाषा के माध्यम से या कर्म व भाषा के माध्यम से स्वयं और दुनिया को समझना ही दोस्तों आपका क्या है, संज्ञान कहलाता है, ठीक है। संज्ञान का मतलब क्या है दोस्तों, वो आपकी मेंटल क्रियाएं हैं दोस्तों ये, जिससे आप किसी ज्ञान को कैसे ग्रहण करते हैं, कैसे उसको संचित करते हैं, ठीक है, या फिर आप उसको कैसे पुनः स्मरण करते हैं, रिकॉल करते हैं, ये सभी दोस्तों इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। तो इसमें आपका स्मृति है, मेमोरी है, या आप कॉन्सेप्ट है, प्रॉब्लम सॉल्यूशन यानी कि समाधान, ठीक। इसके अलावा आप डिसीजन मेकिंग है, ठीक, तर्कणा, लॉजिकल थिंकिंग, ये सभी दोस्तों इसके अंतर्गत आते हैं, ठीक। तो इसमें आपके टोटल क्या है दोस्तों, ये मेंटल एक्टिविटीज हैं, और इसमें हम ज्ञान को ग्रहण करना, कैसे इसमें ग्रहण ग्रहण करना है, कैसे उसको संचित करना है, वो दोस्तों इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, संवेग की विशेषता है। संवेग की क्या विशेषता है, ठीक है। संवेग दोस्तों यहाँ पर ये मोमेंटम बार बार आ जाता है दोस्तों, फिजिक्स का वर्ड है, लेकिन संवेग हमारा जो ये संवेग है दोस्तों ये आपका कॉग्निटिव से मतलब है, ठीक है ना। सो संवेगों की व्यापकता, विचार प्रक्रिया के कार्य न करना, संवेगों की अस्थिरता, सभी विकल्प सही है। तो आपने बताना है कि संवेग की क्या-क्या विशेषता है, ठीक। तो इसका राइट आंसर क्या है?
संवेगों की व्यापकता यानी कि दोस्तों इमोशंस, ये क्या है, व्यापक होते हैं। इसके अलावा विचार प्रक्रिया का कार्य ना करना, ठीक, संवेगों की अस्थिरता या फिर ऑल ऑप्शंस आर करेक्ट. तो ऑप्शन नंबर दोस्तों इसका डी वाला करेक्ट होगा। देखिए ऑल ऑप्शंस आर करेक्ट. संवेग दोस्तों आपके व्यापक होते हैं, सार्वभौमिक होते हैं। इसके अलावा दोस्तों संवेग हमेशा अस्थिर होते हैं, ठीक है, इनमें अस्थिरता पाई जाती है, ओके, क्षणिक प्रकृति के होते हैं। और इसके अलावा जब संवेग है उसमें विचार प्रक्रिया कार्य नहीं करती है, थॉट प्रोसेस दोस्तों काम नहीं करती है। तो option number D is right. अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जब बालक दाएँ हाथ से लिखना सीखता है तो वह कौशल का अधिगम अंतरण उसे उल्टे हाथ से लिखने की सुगमता प्रदान करता है या सीधे का उल्टे हाथ से लिखने के कौशल का हस्तांतरण दोस्तों क्या कहलाता है? Sequential transfer of learning, lateral transfer of learning, negative transfer of learning या फिर बाइलेटरल ट्रांसफर ऑफ लर्निंग। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? इस तरह के प्रश्न हम आपको पहले बता चुके हैं। जो हमारी क्लासेस रेगुलरली देखते हैं तो उनको अच्छे से इनका आइडिया है। और एक बार दोस्तों जरूर इस सेशन को अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो जरूर लाइक करें। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों इसका? Option number D is right, द्विपार्श्विक अधिगम अंतरण यानी कि बाइलेटरल ट्रांसफर लर्निंग दोस्तों इसका कहलाता है। देखिए अधिगम अंतरण का मतलब क्या है, जो आपने सीखा है आप उसको ट्रांसफर कर रहे हैं, ठीक है ना। इन द फॉर्म ऑफ आप पॉजिटिव भी ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी कि जो आपने पहले से सीखा है वो आपको आगे अन्य चीजें सीखने में मदद करता है, तो पॉजिटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग है। लेकिन अगर अभी कोई चीज आपने सीखी है वो आपको आगे जाके अन्य चीज सीखने से रोकती है तो फिर वो नेगेटिव आपकी ट्रांसफर ऑफ लर्निंग कहलाएगी, ठीक है ना। अब ऐसे ही दोस्तों एक होती है बाइलेटरल ट्रांसफर ऑफ लर्निंग या फिर द्विपार्श्विक अधिगम अंतरण, यानी कि जब शरीर के एक अंग से किए जाने वाले कार्य का प्रभाव दूसरे अंग पर पड़ता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, द्विपार्श्विक अधिगम अंतरण कहते हैं। तो इसमें क्या है कि शरीर के एक अंग यानी कि दाएँ हाथ से बच्चा लिखना सीखता है और इसका अधिगम अंतरण उसके उल्टे हाथ से लिखने में भी उसको सहूलियत प्रदान करता है, यानी कि सुगमता मिलती है उसको करने में। तो ये आपका किसके अंतर्गत आता है, ये आपका बाइलेटरल ट्रांसफर लर्निंग में आता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर 14, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम निम्नलिखित में से किस अधिगम सिद्धांत से संबंधित है? देखिए ये तो दोस्तों आपके बहुत बेसिक से प्रश्न है, लेकिन अभी बेसिक आपको लग रहे होंगे क्योंकि आपने बहुत समय से इसको पढ़ते हुए आए हैं, तो आपके लिए दोस्तों थोड़ा सा आसान रहेगा। लेकिन जो लोग पहली बार आ रहे हैं उनके लिए वो उतना ही टफ है जितना आपके लिए नए क्वेश्चंस, ठीक है। तो सामाजिक अधिगम, संकेत अधिगम, प्रयास एवं त्रुटि या फिर शास्त्रीय अनुबंधन। सो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों इसका? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रयास एवं त्रुटि, ठीक है, प्रयास एवं त्रुटि के अंतर्गत दोस्तों आता है ट्रायल एंड एरर मेथड। दोस्तों ये किसके द्वारा दोस्तों दी गई थी? बहुत बार हम बता चुके हैं, थॉर्नडाइक के द्वारा दोस्तों ये सिद्धांत दिया गया है, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। इनके द्वारा दोस्तों ये अधिगम के सिद्धांत दिए गए थे, ठीक है। तो इसी में दोस्तों दिया गया था कि प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत, ठीक है। तो इसमें तीन मुख्य नियमों का उल्लेख है। कौन कौन से नियम है? तत्परता के नियम, अभ्यास के नियम एवं प्रभाव के नियम। अब दोस्तों आपको मैं एक काम दूंगा, ये सामाजिक अधिगम, शास्त्रीय अनुबंधन अधिगम, ये जो सिद्धांत है ये किसके द्वारा दोस्तों दिए गए, और इसके अलावा जो संकेत अधिगम है ये कॉन्सेप्ट किसके द्वारा दिया गया है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे, ठीक है, आफ्टर क्लास एंडिंग। और इसके अलावा अपने स्कोर को भी जरूर बताएंगे। इसके अलावा देखिए, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से किस अवस्था में बालक तर्कपूर्ण और व्यवस्थित प्रक्रियाओं के समस्याओं का प्रमाणीकरण करता है? बहुत अच्छा दोस्तों प्रश्न है। आपने बताना है कि according to पियाजे theory of cognitive development in which of the following stage does the child verify problem through logical and systematic process, ठीक। सो संवेदी गामक, पूर्व क्रियात्मक, मूर्त क्रियात्मक एंड औपचारिक क्रियात्मक, ठीक है। तो क्या इसका राइट आंसर होना चाहिए दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, औपचारिक क्रियात्मक, ठीक है। तो इस अवस्था में ही दोस्तों जो बालक है वो अपने विचारों को, या इसमें आप बालक तर्कपूर्ण और व्यवस्थित प्रक्रियाओं से समस्याओं का प्रमाणीकरण करता है। तो आप सिंपली कह सकते हैं कि दोस्तों जो औपचारिक क्रियात्मक अवस्था है उसमें बालक के जो विचार हैं दोस्तों व्यवस्थित होते हैं, ऑर्गेनाइज होते हैं, और उसमें लॉजिकल थिंकिंग होती है, समस्या समाधान करने की योग्यता रहती है, ठीक है, निष्कर्ष निकालने की योग्यता इस अवस्था में पाई जाती है। तो वो कौन सी है? औपचारिक क्रियात्मक अवस्था, ठीक है। सो फॉर्मल फंक्शनल दोस्तों ये आपकी अवस्था है जो कि पियाजे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी में इनके द्वारा बताई गई है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 देखेंगे। अगला दोस्तों बहुत अच्छा प्रश्न है, समीपस्थ विकास क्षेत्र की अवधारणा किसके द्वारा दी गई? पियाजे, बंडूरी, वाइगोत्स्की या फिर Skinner. Who gave the concept of zone of proximal development? ठीक है, जेड पी डी, पियाजे, बंडूरा, वाइगोत्स्की या फिर स्किनर। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है दोस्तों सी, वाइगोत्स्की, ठीक है। Z D P, zone of proximal development दोस्तों ये किसके द्वारा दोस्तों दिया गया था? ये आपका वाइगोत्स्की के द्वारा दोस्तों दिया गया था, ठीक है ना। आप इतना समझ लीजिए जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्या है। देखिए होता क्या है कि एक बालक है जो कि अपनी स्वगति से सीखता है, ठीक है, एक डेवलपमेंट है, यानी कि बालक अगर अपनी स्वगति से सीखे तो इस पॉइंट ए पर पहुंचेगा, ठीक है। लेकिन अगर उसको किसी कुशल व्यक्ति का गाइडेंस मिल जाए तो हो सकता है कि उसका डेवलपमेंट यहां तक हो जाए। अगर हम डेवलपमेंट को किसी स्केल में मापें तो मान लेते हैं कि उसका 10 रेशियो पे डेवलपमेंट होना था अगर वो खुद की गति से सीखता, लेकिन उसका डेवलपमेंट 20 के स्केल पर हो गया, तो इसका मतलब है कि जितना उसका डेवलपमेंट होना चाहिए था उतना से ज्यादा उसका डेवलपमेंट हो गया। किसकी मदद से दोस्तों? किसी योग्य व्यक्ति की मदद से। अब वो टीचर हो सकता है या उसके साथी हो सकते हैं या फिर उसके पेरेंट्स हो सकते हैं, जो भी है। तो ये दोस्तों जो जोन होता है इसी को हम बोलते हैं ZPD, यानी कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, ठीक है। तो जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट की जो थ्योरी है उसको दोस्तों वाइगोत्स्की के द्वारा दिया गया था। और दोस्तों ये जो कार्य होता है जो कि किसी कुशल व्यक्ति के द्वारा किया जाता है जिससे कि बालक का विकास हो सके, एक तरह की सहायता मदद है, इसको दोस्तों हम स्कैफोल्डिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्कैफोल्डिंग, ठीक। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वाइगोत्स्की हो जाएगा। सभी को आई होप कि दोस्तों ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगला देखेंगे, स्टडी ऑफ थिंकिंग पुस्तक किसने लिखी? Jerome Bruner, Joseph Schwab, Jerry Lucas, Hilda Taba, ठीक। So a book of a study of thinking has written by Jerome Bruner, Joseph Schwartz, Jerry Lucas या फिर हिल्डा टाबा। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है दोस्तों option number A, Jerome Bruner, ठीक है। जेरोम ब्रूनर के द्वारा दोस्तों ये बुक लिखी गई थी, ठीक है। जेरोम ब्रूनर दोस्तों आपके क्या है दोस्तों? एक कंस्ट्रक्टिविस्ट मनोवैज्ञानिक हैं, ठीक। इन्होंने दोस्तों संज्ञानात्मक आवास की जो विकास है दोस्तों उसकी तीन अवस्थाओं का उल्लेख किया था, ठीक है ना। और इन्होंने ही दोस्तों स्टडी ऑफ थिंकिंग बुक को लिखा था दोस्तों, ठीक है। सो बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों जोन जोरेम ब्रूनर। अगला देखें क्वेश्चन नंबर 18, अधिगम के संज्ञानात्मक क्षेत्र सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? Kohler, C L Hull, Kurt Lewin या फिर बी एफ स्किनर। तो अब दोस्तों ये तो काफी आसान है। Who propounded the cognitive domain theory of learning? Kohler, C L Hull, Kurt Lewin या फिर बी एफ स्किनर, ठीक। सो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Kurt Lewin, ठीक है ना। अधिगम के दोस्तों संज्ञानात्मक क्षेत्र सिद्धांत, ठीक, कर्ट लेविन के द्वारा दोस्तों ये दिया गया है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर 19, अल्बर्ट बंडूरा द्वारा दिए गए अधिगम सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? अंतर्दृष्टि अधिगम सिद्धांत, अवलोकनात्मक अधिगम सिद्धांत, चिन्ह अधिगम सिद्धांत या फिर मौखिक अधिगम सिद्धांत। Learning theory given by Albert Bandura is also known as insight learning theory, observational learning theory, symbols learning theory या फिर verbal learning theory. So what is the right answer? Right answer is second option, अवलोकनात्मक अधिगम सिद्धांत। ठीक है, देखिए बंडूरा सिद्धांत है, बंडूरा सिद्धांत के कई सारे दोस्तों नाम हैं, मैं आपको इसके बारे में बता दूं। देखिए जनरली आपके जो इसके अधिगम के सिद्धांत के नाम है, एक तो इसको दोस्तों प्रत्यक्ष अधिगम सिद्धांत भी बोला जाता है। ठीक है, अधिगम सिद्धांत। तो प्रत्यक्ष अधिगम सिद्धांत का मतलब क्या हो गया दोस्तों? यही हो गया अवलोकनात्मक, जिसको क्या आप अवलोकन जिसका आप कर सकते हैं, ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं। इसके अलावा प्रतिरूप अधिगम सिद्धांत भी दोस्तों इसको बोलते हैं। ठीक है, प्रतिरूप अधिगम सिद्धांत और अवलोकनात्मक अधिगम सिद्धांत। ठीक है, इसके अलावा सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत दोस्तों इसके नाम से तो हम जानते हैं। ठीक, तो सामाजिक अनुकरण सिद्धांत भी इसको बोलते हैं। सो अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा दोस्तों ये दिया गया सिद्धांत है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 20, श्रृंखला अधिगम किससे संबंधित है? या सीरीज लर्निंग या फिर chain learning is related to Tolman, Gagne, Thorndike, Bruner. So आप इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए ऑब्वियस सी बात है, इसका राइट आंसर है बी गैने। ठीक है, गैने के द्वारा ही दोस्तों श्रृंखलात्मक अधिगम का सिद्धांत दोस्तों इनके द्वारा दिया गया था। रॉबर्ट गैने हैं और इन्होंने दोस्तों अपने आ, उसमें बताया था कि जो श्रृंखला अधिगम है, श्रृंखला अधिगम में दोस्तों इन्होंने जो बताया था कि एक्चुअली जो दोस्तों इनके द्वारा जो अधिगम सिद्धांत है जो उसमें दिया गया है, तो उसमें 8 प्रकार के दोस्तों इन्होंने टाइप्स बताए थे सीखने के। तो उसमें जो तीसरा टाइप होता है दोस्तों वही क्या कहलाता है, श्रृंखला अधिगम कहलाता है। यानी कि श्रृंखला अधिगम सिद्धांत जो रॉबर्ट गेने के द्वारा दोस्तों जो सिद्धांत दिए गए थे उन सिद्धांतों के सोपान में से तीसरा दोस्तों प्रकार होता है। ठीक है, तो इसमें बालक क्या होता है दोस्तों, सीक्वेंशियली शाब्दिक और अशाब्दिक श्रृंखला के रूप में दोस्तों सीखता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 21, गेस्टाल्टवाद के जन्मदाता कौन हैं? देखिए बहुत बेसिक सा प्रश्न है लेकिन बहुत important. Skinner, Binet, Wertheimer, Spinovich, who is the founder of Gestaltism? ठीक है, सो गेस्टाल्टवादी दोस्तों ये इसके कौन है दोस्तों, Wertheimer is the right answer, यानी कि option number C is right. गेस्टाल्टवाद के जो जन्मदाता है दोस्तों वो है मैक्स वर्दीमर। देखिए वैसे इसमें बहुत तीन नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्दीमर, कोहलर और कोफका। ठीक है, ये आप बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे।
तो ये दोस्तों गेस्टाल्टवाद के प्रतिपादक हैं, ठीक है। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट कौन है दोस्तों, मैक्स वर्दीमर। इन्होंने 1912 में जर्मनी में दोस्तों इसकी स्थापना करी थी। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन दोस्तों इसका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है ना। गेस्टाल्टवादी इनके द्वारा दोस्तों अंतर्दृष्टि के सिद्धांत दिए गए थे, सूझ का सिद्धांत, सूझबूझ का सिद्धांत भी दोस्तों उसको बोला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों इनके द्वारा दिए गए सिद्धांत, इनसे दोस्तों हमेशा प्रश्न बनते रहते हैं इधर उधर से, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न, मोटिवेशन से अभिप्रेरणा प्रभावित करती है अधिगम की गति को, व्यवहार में परिवर्तन को, चरित्र निर्माण को या फिर उपरोक्त सभी। मोटिवेशन किस किस को प्रभावित करता है? Speed of learning, to change behaviour, to build character या फिर all of the above. So obviously बात है सारे ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट हैं, option number D is right. ये दोस्तों अभिप्रेरणा आपके व्यवहार परिवर्तन को, आपकी स्पीड ऑफ लर्निंग, अधिगम की गति की को यानी कि उसकी तीव्रता को, ठीक है, आपके चरित्र निर्माण को, ठीक, इसके अलावा इससे आपकी रुचि प्रभावित होती है, ठीक, कई सारे दोस्तों मानसिक गुणों को ये आपके लिए प्रभावित करती है। सो अभिप्रेरणा इन सभी को दोस्तों प्रभावित करती है। क्वेश्चन नंबर 23 देखेंगे। गॉर्डन आलपोर्ट के व्यक्तित्व के सिद्धांत का अनुसरण करते हुए यदि अध्यापक विद्यार्थी के विशेषकों को पहचान करना चाहता है तो निम्न विकल्पों में से वह किस विशेषक को अनदेखा करेगा? बहुत अच्छा दोस्तों प्रश्न है। For according to Gordon Allport personality theory, if a teacher wants to identify the traits of student, then which of the following traits will he ignore? तो देखिए क्या है, गौण विशेषक यानी कि सेकेंडरी ट्रेट्स, सेंट्रल ट्रेट्स, इसके अलावा प्रधान विशेषक कार्डिनल ट्रेट्स या फिर मूल विशेषक यानी कि सोर्स ट्रेट्स, ठीक। सो राइट आंसर दोस्तों क्या होगा? राइट आंसर होगा दोस्तों अपना अपना डी वाला ऑप्शन, मूल विशेषक इसका राइट आंसर नहीं है। तो अगर कोई गोल्डन आलपोर्ट के पर्सनालिटी थ्योरी को फॉलो करता है तो उसमें दोस्तों वो उसके प्रधान ट्रेट्स को, सेंट्रल ट्रेट्स को, सेकेंडरी ट्रेट्स को चेक करेगा। ये जो मूल विशेषक हैं ये गोल्डन आलपोर्ट के द्वारा नहीं दिए गए हैं, इनको दिया गया है कैटल के द्वारा, ठीक है, कैटल्स के द्वारा दोस्तों दिया गया है। जो कैटल का प्रतिकारक सिद्धांत है वहां पर दोस्तों ने दिया है। यहां पर उन्होंने 16 मूल गुणों की बात करी है, ठीक है, 16 मूल गुण, ठीक है, सोर्स ट्रेट्स। सो ये पहला, दूसरा, तीसरा राइट आंसर है अकॉर्डिंग टू गॉर्डन आलपोर्ट और डी वाला है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। अगला देखेंगे, व्यक्ति को चित्रों की एक श्रृंखला दिखाई देती है और उसे कहानी बनाने के लिए कहा जाता है। यह किस, यह प्रक्षेपी तकनीकी में प्रयुक्त किया जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न है।
A person shows series of picture and asked to make a story, ठीक है, लगातार उसको पिक्चर्स दिखाई जाती हैं स्लाइड बाय स्लाइड, और उसको बोला जाता है कि आप इस पे कोई स्टोरी बनाइए। तो ये आपकी एक प्रक्षेपी तकनीक है, इसको क्या बोला जाता है? कथानक संप्रत्यक्षण परीक्षण, ओके, इसके अलावा भूमिका निर्वहन, रोशा का जो इंक ब्लॉट टेस्ट है, या फिर नाटकीय प्रस्तुतिकरण। तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? ऑब्वियस सी बात है, इसका राइट आंसर है थियामेटिक अपरसेप्शन टेस्ट, यानी कि tet. अब नाम से जैसे पता लग रहा है, कथानक, कथानक संप्रत्यक्षण परीक्षण। तो कथानक संप्रत्यक्ष परीक्षण का मतलब है कि कथा बनाओ जब आपके सामने दोस्तों कई सारे चित्र एक साथ दिखाए जाएंगे और उस पर आपको कथा बनानी होगी, कहानी बनानी होगी। तो कथानक संप्रत्यक्षण परीक्षण, it is known as a thematic apperception test, TAT. Okay, so right answer क्या है तो इसकी मुरे और मॉर्गन के द्वारा दोस्तों ये डेवलप किया गया था। बहुत बार दोस्तों इससे प्रश्न आपके आते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 25, वह प्रथम मनोवैज्ञानिक जिसने मानव व्यक्तित्व के अवचेतन भाग की व्यवस्थित रूप से छानबीन का प्रयास किया वो कौन है? He was the first psychologist who attempted to systematically investigate subconscious part of human personality. E L Thorndike, Bandura, Wertheimer या फिर सिगमंड फ्रायड। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर दोस्तों है सिगमंड फ्रायड। सिगमंड फ्रायड एक ऐसे मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने मानव व्यक्तित्व के अवचेतन यानी कि सबकॉन्शियस पार्ट को दोस्तों व्यवस्थित रूप से इसका अध्ययन करने का प्रयास किया, ठीक है ना। अब देखिए अवचेतन का मतलब क्या है दोस्तों, ना तो जो चेतन मस्तिष्क है ना ही अचेतन, ठीक है। चेतन और अचेतन के बीच का क्या कहलाएंगे दोस्तों उसको, उसको बोलेंगे अवचेतन, ठीक। तो ना चेतन है ना ही अचेतन है, ठीक। जैसे किसी वस्तु को देखकर हम कभी भूल जाते हैं, ठीक। तो इसको सुलभ स्मृति बोला गया है फ्राइड के द्वारा, सुलभ स्मृति, ठीक है, सुलभ स्मृति। तो अवचेतन, subconscious part of human personality, option number D is right, ठीक है। अगला देखेंगे, बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत की सीमा से संबंधित है। आइटम के विभिन्न स्तर, अधिगमकर्ता की सामान्य बुद्धि, शिक्षार्थी की सामान्य बुद्धि, कार्य की संख्या जो एक व्यक्ति सीमित समय में करता है, आइटम का विशेष स्तर। देखिए ये आपसे सिंपली पूछ रहा है कि जो आपका बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत है, the multi factor theory of intelligence is related to limits of different levels of item, General intelligence of learner, learners general intelligence, the number of task a person perform in limited period of time, या फिर आइटम स्पेसिफिक लेवल। तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है सी। ठीक है, सी वाला ऑप्शन दोस्तों करेक्ट है। देखिए जो बहु बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत है दोस्तों किसके द्वारा दिया गया था? थॉर्नडाइक के द्वारा दोस्तों दिया गया था। ये दोस्तों आपके सामान्य बुद्धि को स्वीकार नहीं करता है। ठीक है, सामान्य बुद्धि को दोस्तों स्वीकार नहीं करता है। अब इस सिद्धांत में बुद्धि को क्या है ना, अलग-अलग कारकों या तत्वों का गठन कहा गया है। ठीक है, इसमें आपकी अमूर्त बुद्धि, मूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि दोस्तों सभी इसके अंतर्गत आती हैं, लेकिन दोस्तों सामान्य बुद्धि को इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। ठीक है, सो सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 27, व्यक्ति का संवेग और व्यवहार का प्रभावी तरीकों से नियमन जो सामाजिक परिस्थितियों में सफल आबंधन को उच्च तक बनाता है, उसकी विशेषता क्या है? देखिए बड़ा अच्छा प्रश्न है। The regulation of person emotion and behavior in effective ways that maximize successful bonding in social situation is characterized by. This is common sense, emotional intelligence, flood intelligence या फिर लॉजिकल माइंड। तो राइट आंसर दोस्तों क्या है? इसका राइट आंसर है बी वाला, यानी कि संवेगात्मक बुद्धि। ओके, संवेगात्मक बुद्धि क्या है कि व्यक्ति के जो इमोशंस हैं और उसके बिहेवियर हैं उसको इतने इफेक्टिव वे में मैक्सिमाइज करना जिससे कि सामाजिक परिस्थितियों में वो अपनी समस्याओं को या सामान्य परिस्थितियों में अपनी समस्याओं का समाधान कर सके। ठीक है, तो आप इसको ये कहिए कि भैया कोई व्यक्ति है जिसकी संवेगात्मक बुद्धि जितनी अधिक मात्रा में होगी तो वो सामान्य परिस्थितियों में उतना ही अधिक सफल होगा। ठीक, तो यही कह रहा है कि सामाजिक परिस्थितियों में सफल आबंधन को उच्च तक बनाता है। ठीक, so maximise successful bonding of social situation. तो सोशल सिचुएशन में जो आपको सक्सेसफुल बनाएगा वो कौन बनाएगा? वो आपकी दोस्तों संवेगात्मक बुद्धि होगी। ठीक है, अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर 28। आ, ने पहली बार भावात्मक बुद्धि परिभाषित की। डॉट डॉट डॉट, आपने डॉट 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 को भरना है भाई, क्या है इसमें? गार्डनर और स्टर्नबर्ग, डेनियल गोलमैन, जेना जोहार या डेना जोहर, पीटर सलावे और जॉन मेयर। इमोशनल इंटेलिजेंस को सबसे पहले किसके द्वारा दोस्तों परिभाषित किया गया?
तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है D Peter Salovey and John Mayer हैं। दोस्तों इन्होंने पहली बार भावनात्मक बुद्धि को परिभाषित किया था, इमोशनल इंटेलिजेंस को इन्होंने दोस्तों सबसे पहले प्रभावित किया था, ठीक है ना। 1990 में इन्होंने इसका सर्वप्रथम प्रयोग किया था और इनकी जो पुस्तक थी व्हाट इज ई आई, इस तरह से दोस्तों बुक थी what is E I, E I stand for emotional intelligence. हालांकि दोस्तों जो डेनियल गोलमैन है इनका दोस्तों बहुत बड़ा प्रभाव है सामाजिक सॉरी सांवेगिक बुद्धि के दोस्तों कॉन्सेप्ट को ये लेके आए, लेकिन फिर भी सबसे पहले परिभाषित किसने किया गया, आ, ये इनके द्वारा दोस्तों किया गया, ठीक है। ये दोस्तों आपने ध्यान रखना है, ठीक है। अगला देखेंगे, फिर वही डेनियल गोलमैन किससे संबंधित है? तो डेनियल गोलमैन दोस्तों किससे संबंधित है दोस्तों? ऑब्वियस सी बात है संवेगात्मक बुद्धि से दोस्तों ये संबंधित है, ठीक है। बी वाला ऑप्शन दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखेंगे, आज का दोस्तों लास्ट प्रश्न। आज का लास्ट प्रश्न दोस्तों क्या है? बिल्कुल गिलफोर्ड द्वारा प्रतिपादित बौद्धिक रचना मॉडल में कितने तत्वों को सम्मिलित किया गया है? गिलफोर्ड के द्वारा दोस्तों जो त्रिआयामी सिद्धांत दिया गया है, बुद्धि संरचना का सिद्धांत, तो इसमें कितने फैक्टर्स को सम्मिलित किया गया? 150, 120, 100 या फिर 200। तो राइट आंसर दोस्तों इसका 120 है। हालांकि दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन को कैंसिल किया गया था क्योंकि राइट now दोस्तों 180 है, इसका राइट आंसर है 180, लेकिन दोस्तों स्टार्टिंग में 120 ही थे, ठीक है। त्रिआयामी सिद्धांत दोस्तों इन्होंने इसमें बताया था कि मूल कारक जो इसमें मूल कारकों की संख्या थी वो 120 बताई गई थी, लेकिन वर्तमान में दोस्तों इसमें 180 कारक हैं, ठीक है, इसीलिए इस प्रश्न को रद्द कर दिया गया था। लेकिन वैसे अगर देखा जाए तो 120 भी इसका राइट आंसर बनता है, लेकिन वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में 180 कारक है, ठीक। सो दोस्तों ये थे आपके 30 महत्वपूर्ण दोस्तों प्रश्न, option number B is right. So ये थे दोस्तों आपके 30 महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपको आगामी एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों आपको बिल्कुल मदद करेंगे। I hope दोस्तों कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा और आपको जरूर ये दोस्तों हेल्प करेगा। मिलते हैं ऐसी ही वीडियो में नेक्स्ट टाइम, और दोस्तों जरूर इस सेशन को शेयर करिएगा। तब तक के लिए take care and good bye.